फ्रेंड्स एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel the focus trader में। I hope कि आप काफ़ी अच्छे होंगे। Let's see guys, यहाँ पे जानते हैं जो अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई है hindenburg की, उस रिपोर्ट में क्या है ऐसा, और ट्विटर पे जो ट्वीट किया है उसके हिसाब से, यानी कि उसके अकॉर्डिंग मार्केट के ऊपर, इंडियन मार्केट के ऊपर क्या क्या इफेक्ट पड़ने वाला है और कितना फिर इफेक्ट पड़ेगा, तो किस किस कंपनी पर पड़ेगा, किस किस मार्केट के ऊपर पड़ने वाला है, यानी कि यहाँ पे इक्विटी मार्केट पे या फिर एमसीएक्स मार्केट, डेरिवेटिव मार्केट, कहाँ कहाँ पे hindenburg की इस एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग क्या क्या फ़र्क पड़ेगा। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको रिपोर्ट बताता हूँ कि रिपोर्ट अगर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे hindenburg की एक दो रिपोर्ट आई थी, यानी कि यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे दो रिपोर्ट थी गाइस यहाँ पे, यानी कि फर्स्ट रिपोर्ट ये निकाली थी समथिंग बिग सून इंडिया, यानी कि जल्द ही कुछ बड़ा होने वाला है भारत के अंदर। और उसी रिपोर्ट के बाद में फिर एक नेक्स्ट रिपोर्ट और पोस्ट की थी hindenburg ने अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर, जिसमें सीधा सीधा एक सिंपल सिंपल सा यहाँ पे बोल दिया है कि यहाँ पे SEBI, SEBI chairperson had stake in abuse, यानी कि यहाँ पर सेबी के ऊपर सीधा सीधा यहाँ पे आ, बोला है कि यहाँ पे जो पहले जो यानी कि जो अडानी का जो अडानी मनी घोटाले में इस्तेमाल की गई स्पष्टता अपतटीय संस्थाओं में हिस्सेदारी थी, यानी कि जो भी अडानी ग्रुप के अंदर जो भी घोटाले हुए थे उस टाइम क्या था, जो सेबी के चेयर पर्सन है उनका काफ़ी बड़ा उसके अंदर योगदान था, यानी कि उसमें भी हिस्सेदारी थी जब अडानी ग्रुप के अंदर यानी कि जो hindenburg ने उसके ऊपर एलिगेशंस लगाए थे और उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जो हिस्सेदारी थी वो सेबी चेयरपर्सन की थी। यानी कि सम, सीधा सीधा यहाँ पे बोलना है कि hindenburg का, मैं नहीं बोल रहा हूँ गाइस, यहाँ पे ट्विटर पे जो पोस्ट किया है मैं उसके अकॉर्डिंग बोल रहा हूँ, सीधा सीधा सेबी के सेबी के ऊपर हमला बोला है, यानी कि hindenburg ने बोला है कि सीधा कि सेबी की सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी, सेबी चेयरपर्सन की हिस्सेदारी काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर है। तो यानी कि यहाँ पे सब कुछ घोटाला है, यानी कि सेबी hindenburg का सीधा बोलना है। और वो किस कंपनी के ऊपर बोलेंगे अभी तक ऐसी कुछ रिपोर्ट अभी तक आई नहीं है, यानी कि यहाँ पर अभी तक कोई ऐसी रिपोर्ट बनी नहीं है कि किस कंपनी के बारे में यहाँ पे होने वाला है, जो नेक्स्ट जो प्लान कर रहे हैं, जैसे पिछली बार हुआ था यानी कि अडानी ग्रुप के ऊपर हुआ था, और अब की बार पता नहीं किस कंपनी के बारे में hindenburg क्या रिपोर्ट निकालेंगे। तो अब यहाँ पे जानते हैं कि अब इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा इंडियन मार्केट के ऊपर। तो यहाँ पे इंडियन मार्केट के ऊपर जो इफेक्ट पड़ेगा वो आप सभी जानते हैं। देखिए यहाँ पर इक्विटी मार्केट के ऊपर जो हमारे शेयर्स हैं उनके ऊपर काफ़ी इफेक्ट पड़ेगा, यानी कि अब तो आपको पता ही है चीज़ का कि जब hindenburg की जो रिपोर्ट आई थी अडानी ग्रुप के लिए तो उसमें मार्केट के अंदर क्रैश आया था, काफ़ी बड़ा क्रैश क्राइसिस हुआ था। तो इस बार भी कुछ ऐसा ही हो सकता है, यानी कि मंडे को इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ही है ना काफ़ी ज़्यादा गिरावट आपको देखने को मिलेगी इक्विटी मार्केट के अंदर, यानी कि शेयरों के अंदर काफ़ी गिरावट आपको नज़र आ सकती है। अब जानते हैं यहाँ पे Commodity मार्केट के अंदर यानी कि एमसीएक्स मार्केट के अंदर यानी कि मेटल्स के अंदर क्या इफेक्ट पड़ेगा इस रिपोर्ट का। देखिए यहाँ पे अभी तक इसके रिपोर्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर Commodity मार्केट या फिर मेटल के अंदर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि ये जो बाज़ार है एमसीएक्स मार्केट, इसके ऊपर कोई भी इफेक्ट hindenburg की रिपोर्ट का नहीं पड़ने वाला है। आप इस चीज़ से यहाँ पे घबराइएगा मत कि hindenburg की रिपोर्ट आएगी तो उससे एमसीएक्स मार्केट यानी कि natural gas, crude oil, silver, gold और यहाँ पे एल्युमिनियम, कॉपर, इनमें काफ़ी गिरावट होगी। इसमें कुछ नहीं होने वाला है, जो भी कुछ होगा वो इक्विटी मार्केट के अंदर हो और इक्विटी मार्केट के अंदर Adani, Reliance and Tata and काफ़ी ज़्यादा बड़ी बड़ी जो कंपनियां हैं उन कंपनियों के ऊपर काफ़ी इफेक्ट पड़ सकता है और बैंकों के ऊपर भी काफ़ी इफेक्ट पड़ सकता है। तो चलिए गाइस, अब इसी के साथ में जानते हैं यहाँ पे SilverTrading के कुछ एक लेवल्स के बारे में। ये था जो मैंने आपको हाल ही में जो रिपोर्ट जो काफ़ी ट्रेंडिंग वायरल हो रहा था ये, इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताने के लिए कि जो एमसीएक्स के अंदर ट्रेडिंग करते हैं वो यहाँ पे घबराए ना कि इस hindenburg की रिपोर्ट से मार्केट एमसीएक्स मार्केट भी क्रैश हो सकता है या फिर काफ़ी ज़्यादा बड़ा फॉल हो सकता है। हाँ, इफेक्ट होगा लेकिन इक्विटी मार्केट के अंदर इफेक्ट पड़ेगा उसका। अब यहाँ पे जानते हैं गाइस SilverTrading के बारे में। सब यहाँ पे जानते हैं SilverTrading के सितंबर कॉन्ट्रैक्ट के बारे में और SilverTrading के सितंबर कॉन्ट्रैक्ट में क्या क्या लेवल आने वाले हैं। लेवल तो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो के अंदर ही बताए हैं, लेकिन इसमें और आपको स्पष्ट करके आपको दिखाने वाला हूँ फोर आवर्स के चार्ट के ऊपर। और यहाँ पे गाइस इस चीज़ को लिख लेना, ये लेवल आपको एक्यूरेट मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे फोर आवर्स के चार्ट के ऊपर आपको कुछ एक चीज़ें नजर आएंगी। देन यहाँ पे क्या होने वाला है गाइस, देखिए यहाँ पे आपको कुछ एक चीज़ नजर आ रही है। यहाँ पे अभी SilverTrading यानी कि रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद में सस्टेन कर रहा है ऊपर, यानी कि अस्सी हज़ार साठ eight zero zero six zero and अस्सी हज़ार तीन सौ सत्रह यानी कि eight zero three zero zero, ये यहाँ पे रेजिस्टेंस का वर्क कर रहा था उस टाइम पे। अब यहाँ पे इसका ब्रेकआउट हुआ है और इसके ऊपर सस्टेन कर रहा है यहाँ पे, यानी कि सिंपल से एक यहाँ पे बात है कि अभी SilverTrading ब्रेकआउट करने के बाद में यहाँ पे सस्टेन कर रहा है इसके ऊपर, और यहाँ पे सस्टेन किया काफ़ी, यानी कि अगर यहाँ पे सस्टेन करने के बाद में और यहाँ पे कुछ टाइम और टाइम स्पेंड करता है इसके ऊपर ही, यानी कि मंडे को टाइम स्पेंड इसके ऊपर करता है या फिर इसकी ओपनिंग इसी के ऊपर होती है, अस्सी हज़ार तीन सौ के ऊपर ही होती है, तो फिर आप यहाँ पे अप साइड के टारगेट आपको चौरासी हज़ार यानी कि एट फोर जीरो जीरो ये टारगेट के लिए आप जा सकते हैं। क्योंकि मैं नहीं बोल रहा हूँ गाइस यहाँ पे टेक्निकल चार्ट्स बोल रहा है यहाँ पे, क्योंकि अगर यहाँ पे देखा जाए जो आपको ट्रायंगल यहाँ पे नजर आ रहा होगा, यहाँ पे इसका यहाँ पे रेजिस्टेंस काफ़ी टाइम से फेस कर रहा था और अब यहाँ पे इसके ऊपर सस्टेन कर रहा है, तो यहाँ पे देन आपको अप साइड में ये टारगेट आपको मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है जो मैं आपको बोल रहा हूँ ना गाइस यहाँ पे चौरासी हज़ार का, यहाँ पे क्यों बोल रहा हूँ गाइस यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है और इस चौरासी हज़ार के ऊपर निकल गया ना SilverTrading, तो ये समझ लेना कि फिर आपको रोक यहाँ से शूट होता हुआ नजर आएगा। फिर आपको यहाँ पे अप साइड में काफ़ी बड़े टारगेट दिखा सकता है, फिर 91 यानी कि इक्यानवे हज़ार नौ सौ, nine one nine zero zero. फिर आपको अपसाइड में ये लेवल दिखा सकता है, अगर इस लेवल को ब्रेक करेगा तो फिर आपको ये वाले लेवल भी आपको नजर आएंगे अपकमिंग दिनों के अंदर। क्योंकि यहाँ पर जो मैं आपको एनालिसिस करके आपको बताता हूँ ना गाइस, वो तुक्केबाजी में नहीं है, आपको टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर मार्केट का एनालिसिस करके आपको बताता हूँ यहाँ पे मैं। तो चलिए गाइस, इसी के साथ मैं वीडियो क्लोज करता हूँ। आशा करता हूँ कि जो लेवल्स मैंने बताए हैं और जो हाल ही में जो रिपोर्ट अभी ट्रेंडिंग करी है उससे आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे समझ में आया होगा, और इन लेवल्स को अप्लाई कीजिएगा। और आपको जो भी एम सी एक्स मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं उसको घबराने की जरूरत नहीं है यहाँ पे गाइस। यहाँ पे और यहाँ पे इक्विटी मार्केट वालों के लिए थोड़ा सा एक यहाँ पे डर का माहौल पैदा हो सकता है, ठीक है ना गाइस। तो चलिए गाइस, इसके साथ मैं वीडियो क्लोज करता हूँ। Thank you traders.